वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं आप सब लोगों को Miss Literature चैनल पर welcome करती हूँ। और आज का टॉपिक है once upon a time short story जो है Nadine Gordimer की short story जो है आज हम इनकी short story को डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब हम जो है short story को जो है वो स्टार्ट करते हैं। इस short story के अंदर हम जो है वो इस स्टोरी के करेक्टर्स को, समरी को, Themes को जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो अब जो है वो हम अपनी स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इस स्टोरी के अंदर जो करेक्टर्स हैं वो देख लेते हैं। जैसे हमने पहले स्टोरी डिस्कस की है the ultimate safari, उसके अंदर भी हमने देखा था कि जो हमारी राइटर हैं उन्होंने स्टोरी के अंदर जो है इस स्टोरी के अंदर और जो प्रीवियस वीडियो के अंदर जो हमने स्टोरी डिस्कस की है अल्टीमेट सफारी, उसके अंदर जो राइटर ने जो उसके करेक्टर्स हैं ना उनकी कोई नेम नहीं है। सिर्फ उस करेक्टर उस स्टोरी के अंदर भी हमने देखा था कि सिर्फ the girl, the little boy और ग्रैंडफादर और ग्रैंड मदर ये नेम थे। इसी तरह इस स्टोरी के अंदर भी राइटर ने जो है वो सिर्फ man, the woman, the boy, the maid servant, ये इस तरह सारे कैरेक्टर जो है रखे हुए हैं। इस स्टोरी के अंदर क्या है, एक फैमिली के बारे में स्टोरी है ये सारी। इसमें ये जो फर्स्ट करेक्टर मैंने मैन लिखा हुआ है ना, यहाँ पर आप हस्बैंड भी कर सकते हैं क्योंकि स्टोरी के अंदर जो है ये आपको हस्बैंड दिखाया जाएगा एज अ हस्बैंड। और जो वुमन है वो वाइफ है और ये जो दी बॉय लिखा हुआ है ये हस्बैंड एंड वाइफ का बेटा है। इसके अलावा इस फैमिली के अंदर एक मेड सर्वेंट है और एक गार्डनर है और यहाँ पे डॉग और इनके साथ एक इनकी कैट है। अब जो है वो हम स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। इस स्टोरी के अंदर भी जो जैसे हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर जो अपार्थाइड मूवमेंट जो थी चली थी, जिसके अंदर जो साउथ अफ्रीकन पीपल्स थे उनको उनके राइट्स नहीं दिए जा रहे थे, उसी तरह इस स्टोरी के अंदर भी जो है वही चीज़ वही इश्यूज़ जो हैं वो साउथ अफ्रीका के वो जो हैं वो यहाँ पे शो करवाए गए हैं। किस तरह थ्रू मेटाफर्स थ्रू सिंबल्स जो हैं वो स्टोरी के अंदर Once Upon a Time के अंदर जो है वो शो करवाए गए हैं। ये स्टोरी जो है फर्स्ट टाइम जो है ये पब्लिश की गई थी 1988 के अंदर वीकली मेल के अंदर। और इसके बाद जो है इस स्टोरी को जो है दोबारा 1991 के अंदर जो था इस इनकी जो कलेक्शन थी jump and the other stories, इसके अंदर जो था इसको इंक्लूड किया गया था। और एक और मेन चीज़ जो मैंने बताई नहीं कि जो हमारी राइटर हैं वो इस स्टोरी के अंदर ख़ुद एक करेक्टर के तौर पर भी जो है वो हमें नज़र आने वाली हैं। स्टोरी जो है वो हमें स्टार्ट होती है कि जो राइटर हैं या ये जो नरेटर हैं वो रिसीव होता है उनको एक लेटर एक आदमी से जो कि उनसे कहता है कि आप भी जो हैं वो कंट्रीब्यूट करें स्टोरी के अंदर।
स्टोरी कौन सी? जो चिल्ड्रन स्टोरीज़ होती हैं उनके लिए। लेकिन जो राइटर हैं ये जो है ये मना कर देती हैं। ये कहते हैं कि मैं जो हूँ वो चिल्ड्रन की जो स्टोरी हैं उन पर जो है वो नहीं लिख सकती, क्योंकि वो जो चिल्ड्रन स्टोरीज़ होती हैं वो ज़्यादा बिकती भी नहीं हैं। और दूसरी बात ये क्योंकि ये कहती हैं कि मैं जो हूँ ये पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हूँ और इसके अलावा जो शॉर्ट स्टोरी राइटर है वो भी हूँ, तो मैं ये चिल्ड्रन स्टोरीज़ हैं वो नहीं जो है लिख सकती। तो ये जो है रिक्वेस्ट को जो है वो रिजेक्ट कर देती हैं। तो अगर हम देखें तो पॉलिटिकल एक्टिविस्ट होने के साथ साथ एक गुड इमेजिनेशन के साथ जो nadinegordimer हैं वो एक्सप्लोर करती हैं अपने सेंसेशनल टॉपिक्स को। और इसके साथ ही स्टोरी के अंदर जो राइटर्स हैं वो जो करंट सिचुएशन है उनकी कंट्री की, साउथ अफ्रीका की, उनको जो है वो स्टोरी के अंदर, इस स्टोरी के अंदर Once Upon a Time के अंदर जो है वो एक्सप्लोर करेंगी। और ये भी कि ये जो स्टोरी है ये जो साउथ अफ्रीकन के लोग हैं उनके बारे में भी है, क्योंकि उसने जो है इसको डिवाइड कर दिया है टू कैटेगरीज़ के अंदर। एक तो वो जो इंट्रूडर्स हैं और दूसरे जो डिफेंडर्स हैं। अब जो हमारी राइटर या जो नरेटर हैं उन्होंने जो है वो उस चीज़ को रिजेक्ट कर दिया कि वो जो है वो चिल्ड्रन राइटिंग जो है वो नहीं करेंगी। अब वो क्या करती हैं, वो सोने के लिए जो है वो चली जाती हैं। जब वो सो रही होती हैं तो उनको अचानक जो है वो कुछ साउंड जो है वो सुनाई देता है और उनको लगता है कि ये जो है फुट स्टेप्स हैं जो कि उनके बेडरूम्स की तरफ जो है वो आ रहा है कोई, और उसको जो है वो ऐसे फील हो रहा होता है कि जैसे कि उसने कोई क्राइम किया हो। और जो राइटर हैं उसके पास जो है वो कहती है कोई गन भी नहीं है और ना ही कोई जो है सेल्फ डिफेंस है और ना ही कोई सिक्योरिटी बार्स है उसकी विंडोज़ पर, और वो जो है वो खौफजदा है जैसे कि लोग जो हैं वो होते हैं। और जो नरेटर हैं वो जो है वो रिकॉल करती हैं प्रीवियस इंसिडेंट्स को जो कि उनके एरिया के अंदर हुआ है। उनमें ये था कि एक वुमन जो थी उसको मार दिया गया था डे लाइट के अंदर। तो इस इंसिडेंट से राइटर को जो है वो बहुत ज़्यादा खौफ हो रहा है। और जो इंसिडेंट जो है, जो मर्डर है वुमन का, वो यहाँ पे ये भी हमें सिंबलाइज कर रहा है वायलेंस को और सोशल सेल्फ रेस्टलेसनेस को। अब स्टोरी के स्टार्ट पर ही जो है वो हमें जो डिस्क्रिप्शन है, जो थीम है फेयर का, वो जो है हमें दिखा दिया है। जो राइटर हैं उनको भी जो है वो खौफ है, लेकिन उसे नहीं पता कि ये खौफ किस चीज़ का है। और सेकंड चीज़ ये कि वो जो है वो फील कर रही है इनसिक्योर, क्योंकि उनके पास जो है वो कोई सेफ्टी नहीं है। और इसके अलावा वो राइटर जो नरेटर हैं वो ये चीज़ भी जो है वो डिस्क्राइब करती हैं जो सिचुएशन है लोगों की उसके घर के बाहर उसको, जो कि बहुत ही खौफनाक जो इवेंट्स हो रहे हैं, जिस तरह उसने जो है एक वुमन के मर्डर के बारे में जो है वो बताया। अब राइटर जो है वो सोने की कोशिश करती हैं, लेकिन उनको जो है वो नींद नहीं आती, तो वो जो है वो स्टार्ट कर देती हैं अपने आप को एक बेड टाइम स्टोरी सुनाने। अब ये भी जो चीज़ है ये एक आयरॉनिक है, क्योंकि लोग जो हैं वो बेड टाइम स्टोरीज़ तभी बताते हैं जब अपने माइंड्स को जो है वो पुरसकून करना हो, तो स्टोरी जो है वो सुनाना स्टार्ट करती हैं। अब यहाँ पे जो है पहले ही हम एक स्टोरी जो है वो कर रहे हैं, अब स्टोरी के अंदर जो है वो अगेन स्टोरी जो है वो हमें सुनाई जा रही है। अब जब ये स्टोरी स्टार्ट होती है तो यहाँ पे बताया जाता है, यहाँ पर मैंने कोटेशन ऐड की है, there are a man a woman who love each other very much and they have a little boy woman sorry little boy whom they love very much. They live in a suburb in a city and have a cat, a dog, a pool, a housemaid and a gardener and they are living happily ever after. यहाँ पे बताया हुआ है कि एक मैन है, एक वुमन है और एक बॉय है। अब इनका भी नाम नहीं बताया गया और कौन सी सिटी है उस सिटी का भी जो है वो यहाँ पे नाम नहीं बताया गया कि किस सिटी की जो है ये बात की गई है। और वहाँ पे बताया जाता है कि जो स्विमिंग पूल है वहाँ पे जो है फेंस लगाई गई है जो उनके घर के अंदर है, और फेंस इसलिए स्विमिंग पूल के अराउंड लगाई गई है कि जो उनका जो बेटा है द बॉय जिसका नेम है यहाँ पे लिखा गया, वो जो है वो डीप वाटर के अंदर न चला जाए। और उनके पास एक लॉयल और एक ऑनेस्ट हाउस मेड है जो कि उनकी हेल्प करती है हाउस होल्ड एक्टिविटीज़ के अंदर। और जो राइटर है वो फाइनली जो है वो कंक्लूड करती है इनिशियल डिस्क्रिप्शन को स्टोरी की कि उनके पास जो है वो एक गार्डनर है जो कि गार्डनिंग वगैरह करता है। जो फैमिली है वो हैप्पीली जो है वो रह रही है। और जो इस स्टोरी का जो नरेशन है वो थर्ड पर्सन नरेशन स्टाइल है। और यहाँ पे ये बताया जाता है कि जो हस्बैंड है वो जो सिटी के अंदर जो सिचुएशन है, मतलब उनके घर के बाहर जो सिचुएशन है उससे बचने के लिए उसका जो हस्बैंड है वो इंस्टॉल करता है इलेक्ट्रॉनिक गेट्स को, जो कि उसने अपने जो फ्रंट ऑफ द हाउस है उसके ऊपर लगवाया है। इसके अलावा जो उसकी बीवी जो परेशान है क्योंकि वो जानती है कि किस तरह जो सिचुएशन है घर के बाहर उसकी, और जो लिटिल बॉय है उनका वो जो है वो स्पीकर सिस्टम के साथ जो है वो खेलता है और वो जो है वो विजिटर्स से जो है वो कम्युनिकेट करता है घर के अंदर रहते हुए। अब उसका और उसका जो फ्रेंड है वो इसको यूज़ करते हैं एज अ वॉकी टॉकी के तौर पर। जब वो देखते हैं कि जो सिटी है उसके अंदर जो है वो चोरियां वगैरह हो रही हैं, तो जो कपल है वो इंस्टॉल करता है सिक्योरिटी बार्स को डोर के ऊपर, विंडोज़ के ऊपर, अलार्म सिस्टम जो है वो लगवाता है इन सब सिचुएशन से बचने के लिए। अब ये जो फैमिली है इन सारे इंसिडेंट की वजह से ये अनहैप्पी लाइफ जो है वो गुजार रहे हैं।
अनहैप्पी क्यों है? क्योंकि इनको जो है वो अपने घर के अंदर ही रहना पड़ता है। सिक्योरिटी गेट्स हैं, इलेक्ट्रिक सॉरी इलेक्ट्रिक गेट्स हैं, सिक्योरिटी अलार्म्स लगाए गए हैं, रेडियो सिस्टम लगाया गया है घर के अंदर कि कोई भी आए तो घर के अंदर से ही जो है वो पूछ लिया जाए। अब ये जो है ये अनहैप्पी लाइफ जो है गुजार रहे हैं, लेकिन जो राइटर हैं उन्होंने स्टार्ट पे लिखा था कि वो जो है वो हैप्पीली रह रहे हैं। ये भी जो है एक आयरॉनिक जो है वो सिचुएशन है या आयरॉनिक जो है वो पोइट ने जो है इसको बना दिया है कि जो इम्पैक्ट है, जो कंटिन्यूस फियर है इस सोसाइटी के अंदर, उस सिटी के अंदर, उसकी वजह से उस फैमिली के माइंड के अंदर भी जो है वो चीज़ हमेशा वो रहती है। अब इस फियर की वजह से जो उस फैमिली के मेंबर्स के माइंड के अंदर जो फियर है उस वजह से जो है वो हर किसी को जो खौफ होता है। अब जो मेड सर्वेंट है ना वो सजेस्ट करती है कि इंस्टॉल कर लिया जाए जो सिक्योरिटी फेंसेस हैं जो कि बनी होती है ड्रैगन्स टीथ के साथ और ब्रांड ब्लेड फील्ड कॉयल के साथ। वो जो है वो सारे एक्सेप्ट कर लेते हैं उसके सजेशन को, वो सोचते ही नहीं है कि इसके वजह से क्या नुकसानात हो सकते हैं। तो वो जो है इस खौफ से डील करने के लिए जो है वो इस पर जो है वो वर्क करना स्टार्ट करते हैं। अब हर वर्ड जो है इस स्टोरी का वो हमें रिवील करता है पैनिक्स इन their mind, और वो जो है वो कॉन्स्टेंटली डील कर रहे हैं इस चीज़ के साथ। अब एक रात को जो बॉय की जो मदर होती हैं वो जो है वो उसको स्टोरी सुना रही हैं। अब क्या था, हम खुद एक स्टोरी जो है वो कर रहे हैं, फिर जो हमारी नरेटर हैं वो हमें स्टोरी सुनाती हैं। अब फिर उस बॉय की जो मदर हैं वो भी जो है वो इस स्टोरी को जो है बताती हैं। अब इस स्टोरी के अंदर टोटल तीन स्टोरीज़ हो गई हैं। जब वो सो नहीं रहा होता तो उसको जो है वो उसकी मदर जो है वो बेड टाइम स्टोरी जो है वो अगेन बताती हैं। और जो स्टोरी जो होती है एक प्रिंस के बारे में होती है जो कि काफ़ी जो मुश्किलात से गुजर कर जो है स्लीपिंग ब्यूटी तक जो है वो पहुंचता है। अब वो लड़का जो है वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस्ड हो जाता है इसके लेवल से, और ये लड़का जो है अभी है ये अपनी फैंटेसी की दुनिया में रहता है। अब नेक्स्ट डे क्या होता है, वो ये अपने आप को जो है इमेजिन करता है एज अ प्रिंस उस फेरी टेल का, और ट्राई करता है कि वो जो है वो इस वॉल को जो है तोड़ेगा, जो कि न्यू फेंस सिस्टम जो है वो इंस्टॉल किया गया होता है, वो जो मेड सर्वेंट ने सजेस्ट किया होता है उसकी वजह से। अब उस फेंस की वजह से वो जो बॉय होता है वो उसके अंदर जो है वो अटक जाता है, और जो गार्डनर होता है वो ट्राई करता है कि उसको सेव किया है, लेकिन वो जो है वो उसको सेव नहीं कर सकता, और जो बॉय होता है वो मर जाता है। और जो अलार्म सिस्टम होता है ना, कैट होती है ना, वो अक्सर उस अलार्म सिस्टम को जो है वो ऑफ कर देती है। जो अलार्म सिस्टम होता है वो भी ऑफ होता है क्योंकि उस कैट ने जो था उसको ऑफ कर दिया होता है, और उस बॉय की जो है वो डेथ हो जाती है। अब इस स्टोरी के बारे में जो क्रिटिक्स हैं उन्होंने जो है वो ओपिनियन दिया है कि जो फैमिली है वो ट्राई करती है अपने आप को सेव करने के लिए जो आउटर फोर्सेस होती हैं उनसे, लेकिन जो बॉय है वो फिर भी उस सिक्योरिटी सिस्टम से जो इंस्टॉल किया होता है उसी से जो है वो उसको नुकसान हो जाता है जो कि उसके घर के अंदर होता है। देखा जाए जो चीज़ उन्होंने इंस्टॉल की है अपने आप को सेव करने के लिए, सिक्योर करने के लिए, वही चीज़ जो है वो उस आदमी को, उस बॉय को जो है वो मार देती है। अब हमने इस स्टोरी के अंदर देखा कि जो इस स्टोरी का कोई भी कैरेक्टर जो है उसका नेम नहीं है। जो राइटर है उसने सिर्फ वर्ड्स यूज़ किए हैं जैसे the man, the woman, the boy, the maid servant, the gardener, dog and the pet. इस चीज़ से हर कैरेक्टर जो है जिसका कोई नेम नहीं है वो ऐसे लगता है जैसे वो रिप्रेजेंट कर रहा हो कुछ चीज़। अब जो राइटर है उसने कोई स्टोरी जो है वो बताई नहीं है, सिर्फ ये है कि वो जो पॉलिटिकल इंसिडेंट्स हैं उस कंट्री के अंदर सिर्फ उसने वो बताया। अब जो nadinegordimer हैं उन्होंने डिफरेंट सिंबल यूज़ किए हैं अपनी जो कंट्री है उसके जो करंट अफेयर्स थे उनके बारे में कन्वे करने के लिए। उन्होंने जो है वो समरी मैसेज के थ्रू जो है वो रीडर तक पहुंचाया। इस short story के through once upon a time के थ्रू जो है वो अपने रीडर्स को जो है एक मैसेज जो है वो कन्वे करती है। इसके अलावा जो फैमिली है वो इस तरह रह रही होती है जैसे कि वो प्रिजनर्स की तरह रह रही हो। ये चीज़ जो है उन सबको जो है वो दूसरे लोगों से सेपरेट करते हैं और वो सोचते हैं कि वो सेफ़ हैं, लेकिन रियलिटी के अंदर वो सेफ़ नहीं होते हैं। अब जो स्टोरी थी वो स्टार्ट होती है हैप्पीनेस के साथ और एंड होती है ऐसे जैसे एक ट्रेजेडी हो, लेकिन हम इसको ट्रेजेडी नहीं कह सकते क्योंकि इसके अंदर जो है इसकी उतनी लेंथ नहीं है, उसकी इतना लॉन्ग नहीं है जितनी जो है अरिस्टोटल ने मेंशन किया है उनकी जो बुक पोइटिक्स है उसके अंदर, इसलिए इसको जो है वो हम ट्रेजेडी नहीं कह सकते। इसके अलावा स्टोरी के अंदर जो यूनिक टेक्निक्स यूज़ की हैं राइटर ने इस short story के अंदर, वो स्टोरी टेलिंग है कि किस तरह वो रीडर्स को जो है वो बेड टाइम स्टोरी सुनाती है और इसके बाद जो है वो बॉय की जो मदर है वो उसको स्टोरी सुनाती है। अब इसके जो Themes हैं उनको देख लेते हैं। सबसे पहले वायलेंस का। वायलेंस जो है वो हमें स्टोरी के स्टार्ट पर ही मैंने साथ साथ ही आपको बताया था कि किस तरह जैसे वो वुमन की मर्डर के बारे में बताती है तो वहाँ पे जो है वो हमें वायलेंस शो हो जाता है। फ्रीडम है, इसके अलावा डेथ का है और रीजनरेशन का है and the structure of the fairy tale, ये मेन थीम है इसके। और structure of the fairy tales इसलिए कहा गया है कि इसके अंदर जो फेरी टेल्स के एलिमेंट्स हैं ना वो यूज़ किए गए हैं, जैसे सिंपल लैंग्वेज है और जो कॉन्फ्लिक्ट्स होता है बिटवीन गुड एंड इवल का वो, और इसके अलावा इसने यूज़ किया है moral to create her own fairy tales. इसके अलावा इसने जो है वो रिलेट किया है अपनी स्टोरी को, जो स्टोरी है स्लीपिंग ब्यूटी की, उसके साथ। इस स्टोरी के अंदर जो था वो यूज़ किया गया था सिंपल लैंग्वेज को। जो स्टोरी है इसके अंदर सिंपल वोकेबलरी का यूज़ किया गया है, सिंपल सेंटेंस स्ट्रक्चर है और इसके अंदर जो है वो ऑथर जो है उसने रिपीटिशन जो है वो बहुत ज़्यादा यूज़ की है। और ये जो स्टोरी है ये सेट की गई है साउथ अफ्रीका के अंदर।
तो आज के लिए इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ।